RCB ने लखनऊ सुपर जायंट्स से अपना बदला ले लिया। जी हाँ बिल्कुल लो स्कोरिंग मैच में RCB ने लखनऊ सुपर जायंट्स को 18 रन से शिकस्त दे दी। इस टीम की समझ नहीं आती लखनऊ की, ये कभी तो 200 रन का टारगेट चेस कर जाती है और कभी इससे 126 रन का टारगेट नहीं चेज होता। एक तो समझ मुझे बैट्समैन की नहीं आती कि जब इतना लो स्कोरिंग टारगेट है, इतना लो स्कोर बनाया है दूसरी टीम ने, तो आप समझदारी के साथ बैटिंग करो। बिल्कुल ही इस तरह नज़र आता है कि कैचिंग प्रैक्टिस करवाई जा रही है लखनऊ टीम की तरफ से। RCB के बॉलर्स ने अच्छी बॉलिंग की, पर कोई इतनी ख़ास बॉलिंग नज़र नहीं आ रही थी। ऐसा नहीं लग रहा था कि विकेट बहुत ज़्यादा मुश्किल है। RCB ने तो आज पूरी कोशिश की थी कि किसी तरह इस मैच को हार जाया जाए, पर लखनऊ सुपर जायंट्स ने कहा अगर RCB ये चाहती है तो हम भी यही चाहते हैं कि हम भी हार जाएं। आज दोनों टीमों ने पूरी कोशिश की है कि दोनों टीमें किसी तरह हार जाएं, पर यह पॉसिबल नहीं था। यहाँ पे अगर विकेट की बात करें तो विकेट में कोई इतनी मुश्किल चीज़ नज़र नहीं आ रही थी। RCB की तरफ से भी बैटिंग कोई ख़ास अच्छी नज़र नहीं आई। आज विराट कोहली और फैफ डुप्लेसिस ने जिस तरह की बैटिंग की है, और ऐसा लग रहा था कि उनको भूल गया है कि ये टी ट्वेंटी क्रिकेट है। उनको ये लग रहा था कि शायद टेस्ट क्रिकेट है, तो वो अपने मज़े से वो ओवर ज़ाया करते जा रहे थे। पर लखनऊ सुपर जायंट्स की मैं क्या ही बात करूं, यहाँ पे समझ नहीं आती कि ये लखनऊ सुपर जायंट्स की टीम क्या करने आई है। यहाँ पे वो गौतम गंभीर ग्राउंड में बैठ के, डग आउट में बैठ के अपना कभी कौन सा मुंह बना रहे हैं, कभी कौन सा मुंह बना रहे हैं, कभी विराट कोहली के साथ लड़ना शुरू किया हुआ है, कभी किसके साथ लड़ना शुरू किया हुआ है गौतम गंभीर ने। तो अजीब सा कोई सिनेरियो बना हुआ है ये लखनऊ सुपर जायंट्स का। कभी 200 चेज हो रहा है और कभी 126 रन का टारगेट नहीं चेज हो रहा। पिछले दिनों हमने देखा था कि 135 रन का इनसे टारगेट नहीं चेज हुआ। पता नहीं क्या कर रही है ये लखनऊ की टीम। अभी तक पोजीशन तो इनकी बहुत अच्छी है पॉइंट्स टेबल पर। पॉइंट्स टेबल की अगर हम बात करें तो लखनऊ की टीम तीसरे नंबर पर मौजूद है और RCB की टीम पांचवें नंबर पर मौजूद है। RCB के फैंस की जान में जान आई होगी कि अब वो पांचवें नंबर पर पहुंच चुके हैं और उनके भी 10 पॉइंट्स हो गए हैं। और सबसे अच्छी बात यह है कि उनका रन रेट जो है वो बहुत ज़्यादा माइनस नहीं है, बस थोड़ा सा ये हो रहा है, अगला मैच अगर जीतेंगे तो वो भी प्लस में चला जाएगा, जो कि बहुत अच्छी बात है। पर अभी आज की बात करें तो आज का मैच दोनों टीमें ने पूरी कोशिश की है कि किसी तरह हार जाए, पर दोनों में से एक ने तो जीतना था और इन the end RCB की टीम जीत गई है। यहाँ पे मैन ऑफ द मैच जो है वो अमित मिश्रा को देना चाहिए, जिन्होंने आई थिंक सो कि 30 बॉलों पर कोई 14-15 रन बनाए हैं। उन्होंने पूरी कोशिश की है कि जो के एल राहुल बहुत हीरो बनते फिर रहे थे डग आउट में कि मैं इंजरी के बावजूद बैटिंग करने आऊँगा, पूरी कोशिश की है कि वो किसी तरह बैटिंग में ना आए। आखिरी ओवर में उनको आना पड़ गया क्योंकि नवीन उल हक आउट हो गए थे, वरना पूरी कोशिश अमित मिश्रा की थी कि वो अगर डग आउट में फिरते ही रहे पर बैटिंग में ना आने दिया जाए। खैर लखनऊ सुपर जायंट्स की अच्छी परफॉर्मेंस जारी है, कोई ख़ास समझ नहीं आ रही उनकी। मुझे तो ऐसा लग रहा है कि तुक्के पे जीत रही है ये टीम, क्योंकि जब आपके बैट्समैन के अंदर इतना दिमाग नहीं है कि 126 रन का टारगेट आपसे नहीं चेज हो रहा तो आपसे क्या ही बात की जाए। आप भी बताएं कि आपको क्या लगता है कि आज के मैच में क्या हुआ है, पिच का कसूर है या दोनों टीमें ये चाह रही थी कि आज का मैच हार जाया जाए। कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा।